परफोरेटेड ईयर ड्रम, कान के पर्दे में होल, उसका ट्रीटमेंट एंड recovery. यस दोस्तों, बात करते हैं, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे ऐसे अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। दोस्तों, कान के पर्दे का फटना, सबसे पहले हमें ये जानना है, बड़ा एक सिंपल और संक्षिप्त में कान का पर्दा क्या है। दोस्तों, जो हमारा हियरिंग का जो सिस्टम होता है उसको कवर करने के लिए एक बहुत एक पतली लेयर होती है, जिसको टिश्यू की लेयर होती है, जो अंदर वाले सिस्टम को प्रोटेक्ट करती है, उसको कान का पर्दा बोलते हैं और मेडिकल लैंग्वेज में हम उसको टिम्पेनिक मेम्ब्रेन बोलते हैं। दोस्तों, ये जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है, ये जो पर्दा है, अंदर वाले कान को प्रोटेक्ट तो करता ही करता है, साथ में हमारे को सुनाई भी देता है, क्योंकि जो इसके जो कंपन होते हैं वही हमारे को सुनाई देते हैं। अब अगर इसमें होल हो गया तो हमें कंपन नहीं होंगे, और कंपन नहीं होंगे तो सीधी सी बात हमें सुनाई नहीं देगा। अब अगर इसमें होल हो गया तो दोस्तों जो इसका ट्रीटमेंट है वो एक सर्जरी होती है, टिम्पेनोप्लास्टी। और ये जो टिम्पेनोप्लास्टी है उसमें क्या करते हैं मैं आपको बताता हूं कि जो हमारा कान के पास में यहाँ पे एक टेम्पोरल मसल होती है, और जैसे हमारी ये चमड़ी है ऐसे उस मसल की एक कवरिंग होती है, बहुत थिन फेशिया, जिसको हम टेम्पोरल फेशिया बोलते हैं। तो जितना कान के पर्दे में होल होता है उसका दो तिहाई या उसका डबल जो है वो एक साइज का वो हार्वेस्ट कर लिया जाता है, और उसको जो है वो हम हमारा जो कान का पर्दा है उसके बीच में सैंडविच की जैसे लगा दिया जाता है। इसको बोला जाता है tympanoplasty surgery. सो दोस्तों, ये जो टिम्पेनोप्लास्टी जो सर्जरी है ये अमूमन जो है पहले पोस्टोरल टेक्निक से की जाती थी, जिसमें कान के पीछे एक चीरा लग के और उसको डालने के लिए एक स्पेस बनाया जाता। दोस्तों, आजकल एंडोस्कोपिक जो सर्जरी होती है एंडोरल टेक्निक से, उसमें कान के पीछे चीरा नहीं लगता और आगे ही उसको जो है वो सेम वर्क कर दिया जाता है, जिसको स्कारलेस ईयर सर्जरी भी बोला जाता है। सो, ये टिम्पेनोप्लास्टी सर्जरी के माध्यम से ईयर ड्रम परफोरेशन को ठीक किया जाता है। बात करते हैं इसकी recovery की। दोस्तों, ये जो सर्जरी है वो है करीब एक घंटे, एक से डेढ़ घंटे की सर्जरी होती है। दो या तीन घंटे बाद आप जो है वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो सकते हो, जब आप ये मानो ये डे केयर सर्जरी है। ओके, एंड अगर आप इस सर्जरी को दूरबीन से कराते हो तो आपके बहुत मायने में फायदे हैं। पहला, ये डे केयर सर्जरी है। दूसरा, इसमें पीछे पोस्ट ओरल स्कार आपको नहीं होगा। तीसरा, मिनिमम आपका ब्लड लॉस है। चौथा, आपको दर्द नहीं होगा। एंड पांचवा, बेसिकली आपको कोई स्कार की इसमें कोई टेंडेंसी नहीं होगी। और सबसे मेन बात जो मेरे फ्रेंड्स हैं जो आर्मी में जाना चाहते हैं, एयरफोर्स में जाना चाहते हैं, वहां पे वो मेडिकल में अनफिट नहीं होंगे। तो ये हो गया हमारा ट्रीटमेंट। इसके बाद अगर recovery की बात करते हैं तो दोस्तों ये जो recovery है ये आप मानो कि टेन डेज आपके एक बैंडेज रहता है। जब हम बैंडेज हटा देते हैं उसके बाद के अंदर जो है करीब करीब कान के अंदर जो ऑपरेशन किया है वहां पे एक दवा लगा के कान को बंद किया जाता है, जेल, जे, जेली जिसको हम जेल फॉर्म बोलते हैं। सो इक्कीस दिन बाद वो हटा दिया जाता है। अब आप ये मान के चलिए अगर आप मेडिकल में जाना है तो पच्चीस दिन बाद आप जो है वो मेडिकल में जाने लायक हो सकते हैं। आप अपना जो है वो मेडिकल का जो है वो फिटनेस के लिए आप जो है वो अपना रेफर वगैरह आप तुड़वा सकते हैं। सो दोस्तों ये है कान के पर्दे के अंदर होल यानी उसका ट्रीटमेंट और उसकी recovery. जो अगर आपको इस प्रॉब्लम पर्दे में प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली आप अपना कंसल्ट करके और अपना जो है आगे अपनी जो है आने वाली जो है होल के दुष्परिणाम है उससे हम बच सकते हैं। आपके कैरियर में जो प्रॉब्लम आ रही है उसको जो हम रेफर को तोड़ सकते हैं। And I think this information is really useful. So आप अपने फ्रेंड्स कलीग्स को भी शेयर कर सकते हैं जिससे उनको बेनिफिट हो सके। Thank you.